वेल, चाहे आप Stock Market में trade करते हो या फिर आप Forex मार्केट में trade करते हो या फिर आप crypto मार्केट में trade करते हो, आप trade करते हुए कई सारे Indicators का इस्तेमाल करते हैं। आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको दो ऐसे Indicators के बारे में बताने वाला हूं जो आपके प्रॉफिट्स को तो मैक्सिमाइज करेंगे और आपके लॉसेस को मिनिमाइज करेंगे। तो ऐसे कौन से दो Indicators हैं जिन्हें यूज करके आप ज्यादा पैसा कमा सकते हैं, वो एग्जैक्टली आप इस वीडियो में सीखने वाले हैं। ना सिर्फ मैं आपको उनके बारे में बताऊंगा, मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप उन Indicators को किस तरीके से अपने Trading सेटअप में यूज करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, हमने लास्ट वीडियो में भी ये डिस्कशन किया था कि ट्रेंड इज योर फ्रेंड. आपको ट्रेंड के अगेंस्ट में trade नहीं करना होता, आपको हमेशा ट्रेंड के साथ trade करना होता है। आपको आइडेंटिफाई करना होता है कि अप ट्रेंड चल रहा है, साइडवेज ट्रेंड चल रहा है, डाउन ट्रेंड चल रहा है। आपको जब ट्रेंड आइडेंटिफाई हो जाता है तो आपको ट्रेंड रिवर्सल का भी वेट करना पड़ता है। जब ट्रेंड रिवर्स होता है तो प्रॉफिट बनाने के चांसेस ज्यादा होते हैं। तो कैसे पता लगेगा कौन सा ट्रेंड चल रहा है? ट्रेंड के साथ आपको trade करना जरूरी है। एंड ट्रेंड रिवर्सल में जब हमने बोला आप पैसे ज्यादा कमा सकते हैं, तो उसके बारे में भी पता कैसे लगे, क्या उसके लिए कोई इंडिकेटर है? The answer is yes. आप सुपर ट्रेंड को यूज कर सकते हैं। अभी मैंने आपको सुपर ट्रेंड के बारे में बताया है, अभी मैं आपको दिखाऊंगा अभी कि सुपर ट्रेंड को आप किस तरीके से इस्तेमाल करेंगे। दूसरा, आप जब trade कर रहे हैं तो आपको major support and resistance levels पता होने जरूरी है। अगर आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल्स पता है तो आपको पता लग जाएगा कि कहां से, या तो आपको ये ऑलरेडी पता है कि जब प्राइस मूव करता है, मान लीजिए पिवट लाइन है आपकी, यहां पे आपका रेजिस्टेंस है, यहां पे आपका सपोर्ट है। अगर प्राइस ऊपर जा रहा है तो आपको पता है कि कहां से सेलिंग आनी शुरू हो सकती है। रेजिस्टेंस वो लेवल होता है जहां से सेलर्स बैठे होते हैं मार्केट में और वो प्राइस को नीचे भेजने की कोशिश करते हैं। और अगर प्राइस ने रेजिस्टेंस को तोड़ दिया तो वो अपने दूसरे लेवल पर जाता है। मान लीजिए आर वन से वो are to के लिए जाता है। सिमिलरली अगर प्राइस गिर रहा है तो पहले वो अपने पिवट पॉइंट तक आएगा एंड उसके बाद पिवट के नीचे वो अपने सपोर्ट लेवल वन को क्रॉस करेगा। अगर उसने सपोर्ट को क्रॉस नहीं किया तो यहां से बाउंस बैक कर सकता है, बट अगर उसने सपोर्ट को ब्रेक कर दिया तो वो सपोर्ट टू, सपोर्ट थ्री तक जाएगा। बट अब हमें पता कैसे लगेगा कि कौन से major support and resistance level है? हम उसे खुद भी प्लॉट कर सकते हैं। अगर आप एक्सपीरियंस्ड होंगे तो आप definitely support and resistance levels को खुद आइडेंटिफाई कर लेते होंगे। बट एक इंडिकेटर आपके लिए काम आसान कर सकता है और उस इंडिकेटर का नाम है pivot points. तो हम pivot points को और सुपर ट्रेंड को यूज करते हुए अपनी Trading की एक्यूरेसी को बढ़ा सकते हैं। एंड अभी मैं एग्जैक्टली आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाने वाला हूं कि किस तरीके से आप इन दोनों Indicators को अपने Trading सेटअप में यूज कर सकते हैं। तो क्योंकि हमने लास्ट टाइम हमने बात करी थी cryptocurrency की, तो आज भी हम अभी cryptocurrency की जैसे बात कर रहे हैं। cryptocurrency की मार्केट में आपने देखा कि मार्केट में प्राइस क्रैश कर रहा है, तो हमने उस टाइम पे आपको बताया कि ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना जरूरी है।
क्योंकि देखो ऐसा मैं, मैं बोलता हूँ कि अगर आप किसी स्टॉक या crypto का प्राइस देख रहे हो तो स्टॉक या फिर crypto का प्राइस और इंसान की नीयत कितनी भी गिर सकती है। तो अब यहाँ पे कितना भी प्राइस गिर सकता है, बट वो कैसे पता लगेगा, यहाँ पे आपको ट्रेंड के थ्रू पता लग जाता है। तो अब ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन आपके लिए आसान करने के लिए आपको बड़ा सरल शब्दों में बता रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है ज़्यादातर लोग नए हैं। वेल, जो एक्सपीरियंस ट्रेडर्स हैं उन्हें ऑलरेडी ये चीज़ें पता होंगी, जिन्हें अभी नया कदम जिन्होंने रखा उन्हें पता होनी ज़रूरी है। तो देखिए यहाँ पे अभी हम CoinDCX पर आ चुके हैं। CoinDCX की वेबसाइट पे मैंने लॉगिन किया हुआ है, तो CoinDCX को आप भी डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा, और एक पुष्कर हंड्रेड कूपन कोड आप यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपको सौ रुपये का sample Bitcoin मिलेगा आपके पोर्टफोलियो में। अब आप यहाँ पर सबसे पहले देखिए कि आप जब trade कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले ना ये देखना जरूरी है कि कौन से टाइम फ्रेम पर आपको यहाँ पे चार्ट को देखना है। अगर आप यहाँ पे स्कैल्पिंग कर रहे हैं या फिर आप इंट्राडे trade कर रहे हैं, एक ही दिन के अंदर आप बाइंग सेलिंग करना चाहते हैं, तो आप एक मिनट और पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर आप डेफिनेटली चार्ट को देख सकते हैं। यहाँ पर आपको सारे पैटर्न्स को किस तरीके से ऑब्जर्व करना है, देखो थोड़ा सा टेक्निकल एनालिसिस को सीखने के लिए टाइम देना पड़ेगा। मैंने ऑलरेडी प्लेलिस्ट बनाई हुई है, आई बटन पे आप लिंक देख सकते हैं प्लेलिस्ट का, उसमें आपको step by step technical analysis के ऊपर काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो यहाँ पर आप देखिए टाइम फ्रेम की जब हम बात कर रहे थे तो हमने बात करी कि अगर आप इंटरडे trade कर रहे हो या फिर आप स्कैल्पिंग कर रहे हो तो आप एक मिनट के टाइम फ्रेम पर भी आप यहाँ पर देख सकते हो कि किस तरीके से यहाँ पे प्राइस एक्शन चल रहा है। अब अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करने की हम बात करते हैं तो थर्टी मिनट्स के भी टाइम फ्रेम पर आप यहाँ पे चार्ट को देख सकते हैं। अब ये अलग-अलग टाइम फ्रेम पर आपको दिख रहा है यार चार्ट अलग है, यहाँ पे आपको कैंडल स्टिक्स के पैटर्न भी अलग दिख रहे हैं। आपको ऐसा क्यों दिखता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना, क्योंकि हर टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग बायर्स एंड सेलर्स अलग तरीके से रिएक्ट कर रहे होते हैं। तो वन मिनट का जब आप टाइम फ्रेम देख रहे हैं तो आपको यहाँ पर दिख रहा है कि भैया ये ग्रीन लाइन आ रही है, बट अगर मैंने थर्टी मिनट्स की बात करी थी तो ये रेड लाइन दिख रही है। लाइन क्या है, यहाँ पे जब आप indicators पे क्लिक करेंगे, मैंने ऑलरेडी एक इंडिकेटर को अप्लाई किया हुआ है, आप यहाँ पे देखिए सुपर ट्रेंड, आप indicators में जाके यहाँ पे लिखेंगे सुपर ट्रेंड तो आपके सामने ये सुपर ट्रेंड आ जाएगा। ये आपको क्या बताएगा, देखिए यहाँ पर आपको रेगुलरली दिख रहा है, देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा है कि जो ट्रेंड है वो लगातार क्या है, रेड है। रेड लाइन अगर दिखेगी आपको, इसका मतलब क्या है कि ट्रेंड अभी डाउन ट्रेंड चल रहा है। तो अगर आपको trade करना है तो डाउन ट्रेंड के अकॉर्डिंग करना है। मैंने आपको ये सजेशन दिया था, अगर आप crypto मार्केट के अंदर trade करते हैं, खासकर आप बिटकॉइन फ्यूचर के अंदर या crypto फ्यूचर्स के अंदर trade करते हैं, तो आप जब मार्केट डाउन जा रही होती है तो आप शॉर्ट सेलिंग को अवॉइड कीजिए, क्योंकि मार्केट जब आ, कहते हैं बाउंस बैक करती है तो बहुत तेजी से कर सकती है, आपके लॉस हो सकते हैं। तो आप ज़्यादातर टाइम अप ट्रेंड के अंदर trade कीजिए, उसमें आपको बेनिफिट ज़्यादा मिलेगा। बाकी आपका क्या एक्सपीरियंस रहा है आप कमेंट्स में बता सकते हैं। तो ये हमने एक सिंपली सुपर ट्रेंड यूज़ किया है जो हमें बता रहा है थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम पर हम जब देखते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि जो ये एक कैंडल है ये थर्टी मिनट्स को रिप्रेजेंट कर रही है कि तीस मिनट में बायर्स और सेलर्स की मूवमेंट मार्केट में क्या थी।
अगर आपको एक बहुत बड़ी सी यहाँ पे रेड कैंडल दिख रही है तो इसका मतलब है कि 30 मिनट के अंदर प्राइस ओपन तो यहाँ पर हुआ था, ये हल्की सी ऊपर विक अगर आपको दिखती है तो हाई वहाँ तक गया था, नीचे आया जो लो था बिल्कुल ये था और क्लोज यहाँ पर हुआ है। तो आपको दिख रहा है जो यहाँ पे क्लोज हुआ है वो thirty five lakh sixty two thousand पे क्लोज हुआ है यहाँ पे 6 जनवरी को 1 बजे। तो ये आपको एक कैंडल बता रही है। एंड यहाँ पे जो ओपन हुआ था प्राइस ये कहाँ से हुआ था, यू कैन सी जो ओपन हुआ था वो अप्रोक्सीमेटली thirty six thirty six lakhs sixty six thousand पे था एंड यहाँ से गिर के ये thirty five lakh sixty one thousand पे आ गया। सो यू कैन सी कि प्राइस 30 मिनट्स में कितना नीचे गया। सिमिलरली अगर आपको एक ग्रीन कैंडल दिखती है तो ग्रीन कैंडल बता रही है कि 30 मिनट्स में प्राइस यहाँ से ओपन हुआ था, यहाँ पर जाके क्लोज हुआ है। तो सुपर ट्रेंड से आपको एक ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन में आसानी मिलेगी। एंड जब भी आपको ट्रेंड रिवर्स होता हुआ दिखेगा, अभी देखिए अगर हम 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे बात करें तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ से मार्केट बता रही है, यहाँ पे सुपर ट्रेंड ने आपको पहले ही बता दिया, पहले आपको ग्रीन कलर की लाइन दिख रही थी बट लाइन जैसे रेड हो गई इट इज शोइंग यू कि यहाँ से डाउन ट्रेंड शुरू हो रहा है। एंड देन आप देखते हो कि ट्रेंड लगातार यहाँ पे चला एंड इस कैंडल पर जाके ये वाली जो बड़ी सी यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनी है, ये अगेन सेवेंथ ऑफ जनवरी को आप यहाँ पे टाइम फ्रेम देख सकते हैं, तो ये कैंडल दिखा रही है। और इसके बाद यहाँ पे जो ग्रीन कलर का यहाँ पर आपको दिख रहा है कि लाइन का कलर चेंज हो गया है, ये आपको बता रहा है यहाँ से ट्रेंड रिवर्स हो रहा है। अब जब ट्रेंड रिवर्स होता है तो हमें कॉन्फर्मेशन का वेट करना होता है। अब ये कॉन्फर्मेशन का मतलब क्या है कि जब आपको एक कैंडल बनती हुई दिखती है तो इसके बाद इसने हाई क्या बनाया, आप देखो हाई इसने ये बनाया, ये फेक भी हो सकता है। फेक का मतलब क्या है कि यहां पर आपको दिखा कि भाई कुछ टाइम के लिए तो ग्रीन आ गई, आपने सोचा कि यहां से भैया ट्रेंड रिवर्स हो गया, बट कॉन्फर्मेशन का वेट करने का मतलब क्या है कि इसने जो हाई बनाया अभी तक वो हाई दोबारा ब्रेक नहीं हुआ है। जब तक कोई कैंडल इस कैंडल का हाई ब्रेक नहीं कर देगी और कंप्लीटली फॉर्म हो जाएगी तब तक हमें ये नहीं पता लगेगा कि ट्रेंड एक्चुअल में रिवर्स हुआ है या नहीं हुआ है। तो अभी हमें क्या करना है, अभी हमें वेट करना है। वेट कब तक का करना है, जब तक इसका जो हाई है ये ब्रेक ना हो। और अगर आप स्टॉप लॉस यूज करते हैं तो आपको स्टॉप लॉस यूज करना होता है इसी कैंडल के लो का। तो आप इस कैंडल के लो का स्टॉप लॉस यूज करके you can trade if you want to trade. And it is जो what I am showing you, this is technical analysis. तो ये सिर्फ क्रिप्टो मार्केट के लिए नहीं है, forex के लिए भी है, Stock Market के लिए भी है। तो ये बेसिक्स हैं जो हर जगह काम आते हैं। तो आपको सुपर ट्रेंड से ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन में हेल्प मिल रही है। दूसरी हमने बात करी थी कि हम pivot points को यूज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं जैसे ही pivot points को यूज करूंगा आपको थोड़ा सा यहाँ पे अभी बदलाव दिखेगा। तो अब यहाँ पर देखिए, ये आपको लग रहा होगा बिल्कुल चेंज हो गया। ये चेंज क्यों हुआ है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप देखिए आपको पी दिख रहा है, ये आपका पिवट पॉइंट है। उसके बाद R one, R two, R three, R four, R five, S one, S two, S three, S four, S five. So ये जो आर है ये आपका रेजिस्टेंस लेवल है, एस आपका सपोर्ट लेवल है। तो सपोर्ट के मल्टीपल लेवल्स एंड रेजिस्टेंस के मल्टीपल लेवल्स ऑलरेडी आपके लिए एक इंडिकेटर ने प्लॉट कर दिए हैं। तो आपको बहुत ज्यादा टाइम लगाने की जरूरत नहीं है। अलग अलग टाइम फ्रेम्स के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे, जैसे अभी हम 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर हैं, अगर हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम खोल लेंगे तो ये लेवल्स चेंज हो जाएंगे।
अब यहाँ पे pivot points के ऊपर हम ऑलरेडी एक वीडियो बना चुके हैं, आई बटन पे जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं इफ यू वांट टू। अब आप यहाँ पर देखिए, मैंने आपको बताया था कि जब प्राइस है, मान लीजिए पिवट से ओपन हुआ, रेजिस्टेंस को क्रॉस नहीं कर पाया, देन यू सी कि इसने पिवट के नीचे चला गया एंड सपोर्ट उसका जो नेक्स्ट अब यहाँ पे सपोर्ट है वो S1 है। तो अगर एक पिवट से नीचे प्राइस जाएगा तो उसका फर्स्ट टारगेट क्या है कि वो सपोर्ट तक पहुंचेगा। यहां पर आप देख सकते हो एक कैंडल के अंदर ही आके ये अपने सपोर्ट को S1 को क्रॉस कर देता है। जब सपोर्ट को क्रॉस करता है, आप इसे जूम करके अपनी स्क्रीन पर देख पाएंगे, तो यहाँ पे मैं आपको बस शॉर्ट में कंसेप्ट बता रहा हूँ कि जब प्राइस सपोर्ट को ब्रेक करता है, फर्स्ट सपोर्ट को, तो उसका दूसरा टारगेट होता है सपोर्ट लेवल टू, S2। तो यहाँ पे उसने ब्रेक किया, यहाँ पर जाके आप देख सकते हैं कि उसने सपोर्ट के दूसरे लेवल को भी ब्रेक कर दिया। ऑल राइट, सपोर्ट के दूसरे लेवल को ब्रेक किया। जब सपोर्ट के दूसरे लेवल को ब्रेक किया तो टारगेट होता है S3। बट देन आपको यहाँ पे सुपर ट्रेंड का भी यूज करना है कि कहीं ट्रेंड रिवर्स तो नहीं हो रहा। सो आप मल्टीपल indicators को एक साथ यूज कर सकते हो, एक साथ यूज कर सकते हो, जिससे आपको कब अप ट्रेंड चल रहा है, कब डाउन ट्रेंड चल रहा है, आपको ग्रीन और रेड लाइन से पता लग जाएगा। सो ये बहुत सिंपल, बेसिक और यूजफुल indicators हैं जो आपको अपने Trading सेटअप में जरूर यूज करने चाहिए। सो आप इन्हें बहुत आसानी से यूज कर सकते हैं। CoinDCX पे आप अपना अकाउंट बना सकते हैं। एंड मैं आपको CoinDCX के बारे में भी कुछ इन्फॉर्मेशन दे देता हूं। You can study more about cryptocurrency, you can study more about blockchain. उसके लिए आप क्या कर सकते हो, आप DCX लर्न पर जा सकते हो, आप ब्लॉकचेन और cryptocurrency के बारे में सीख सकते हो। ये ऐप प्रोवाइड करती है आपको एक सिंपलेस्ट बाइंग और सेलिंग एक्सपीरियंस। यहाँ पे यूजर्स को एक प्राइस अलर्ट फीचर भी मिलता है कि कॉइन जब एक टारगेट प्राइस पर पहुंचेगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। 24/7 आपको यहाँ पे सपोर्ट एंड असिस्टेंस मिलता है regarding onboarding, ticketing and fiat INR management. यहाँ पर आपके फंड सेफ एंड इंश्योर्ड रहते हैं। यहाँ पर आपको मल्टीपल सिक्योरिटी फीचर्स भी मिलते हैं like two factor authentication and withdrawal password.
CoinDCX ISO certified app है।
सारे नेसेसरी कंप्लायंसेस को फॉलो करती है including KYC and AML procedures. All transactions on CoinDCX are transparent without any hidden charges. Deposit of digital assets in coin wallet is free of charge. और यहाँ पे एक सेवन एम मॉडल भी इन्होंने डिजाइन किया है जिससे इन्वेस्टर की प्रोटेक्शन हो पाए, एक फेयर और ट्रांसपेरेंट मार्केट को हम मेंटेन कर पाए और रिड्यूस कर पाए cryptocurrency से रिलेटेड रिस्क को। आप 24/7 कभी भी फंड्स को डिपॉजिट और विड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पे नए लोगों के लिए और एग्जिस्टिंग लोगों के लिए trade करना बहुत ही आसान है। इनकी ऐप में आप cryptocurrencies खरीद सकते हैं अपने डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और नेट बैंकिंग के थ्रू। सिर्फ टू परसेंट ट्रांजैक्शन फीस यहाँ पे लगती है। यहाँ पे आपकी ट्रांसपेरेंट ट्रांजैक्शन है, कोई हिडन चार्जेस नहीं है। देखिए अभी तक इंडिया के अंदर cryptocurrency के ऊपर कोई लॉ नहीं है, तो बाइंग, सेलिंग और होल्डिंग और trading in cryptocurrency is legal as of now. देखिए अगर हम CoinDCX की बात करें तो ये आपको क्लैरिफाई करते हैं कि crypto मार्केट कोई one time money making plan नहीं है। आप अपना पैसा लगाने से पहले खुद की रिसर्च जरूर कीजिए। यहां पर आपको जो क्वालिटी चेक क्रिप्टोज मिल रहे हैं उसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। सौ रुपए से इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं, दस रुपए से आप Trading कर सकते हैं।
CoinDCX India का safest and simplest crypto investment app है। It makes crypto trading and onboarding easy for both new and existing customers. KYC verifications के लिए यूजर्स को घंटों वेट नहीं करना पड़ता, तो ऑनबोर्डिंग एक्सपीरियंस सुपर फास्ट है। आप CoinDCX को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। आप पुष्कर 100 कूपन कोड अगर यूज करेंगे तो आपको सौ रुपए का बिटकॉइन एज अ सैंपल मिलेगा आपके पोर्टफोलियो में।
CoinDCX की टैगलाइन है कि फ्यूचर यही है। सो आप डाउनलोड कर सकते हैं CoinDCX को डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स के लिंक से।
फाइनली आपको ये वीडियो कैसी लगी आप नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अपने सवाल भी आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, उन्हीं के ऊपर हम नेक्स्ट वीडियोस बनाने की कोशिश करेंगे। आप इस वीडियो को अगर फेसबुक पे देख रहे हैं आप हमें फॉलो कीजिए, यूट्यूब पे देख रहे हैं सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। I will see you in the next video. Till that time you share this video and go self made.